डिमोटिवेट होके कुछ नहीं होगा, लिख रहा है डिमोटिवेट हो रहे हैं सर। हाँ इसलिए तो सिलेक्शन नहीं हुआ। बात बात पे डिमोटिवेट हो जाते हो, बात बात पे रोना आ जाता है। अपने आप को चुप करके कमरे में बंद करो और पढ़ाई करो। ये नीट की तैयारी करना कोई ये काम नहीं है, नीट की तैयारी करना कोई पैशन नहीं, नीट की तैयारी करना शौक नहीं है, नीट की तैयारी करना मतलब एक युद्ध की तैयारी करना, और आपको योद्धा बनना पड़ेगा। दूसरी बात, आपने पिछले साल में जितनी मेहनत करी थी वो कहीं ना कहीं आपको इस साल काम आएगा ही आएगा। ऐसा नहीं कि वो काम नहीं आ रहा। क्या तुमने, तुम्हारे 200 नंबर आ रहे थे, 200 नंबर ऐसे तो नहीं आए होंगे, कुछ तो सिलेबस किया होगा, 300 आ रहे थे, उसको पॉजिटिव एस्पेक्ट से देखो ना। अब तुम्हारा नहीं हुआ तो पढ़ना तो पड़ेगा। अब पढ़ो रो के या हंस के पढ़ोगे, रो के पढ़ने में फायदा है कि हंस के पढ़ने में फायदा है, ये बता। 570 नंबर आए, एक्सेप्टेड, 570 नंबर आए, 570 नशे में तो नहीं आए होंगे, 570 नंबर पढ़ के आए होंगे। हाँ, अगर रोता रहा ना तो अगली बार 560 आएंगे, 590 आएंगे, 600 आ जाएंगे, सिलेक्शन नहीं होगा। तो इसको पॉजिटिव सेंस में ले कि मैं 570 के लायक हूं, मैं 570 के लायक हूं, अब जो भी हुआ उसको एक्सेप्ट करता हूं, मैं 570 के लायक हूं, मेरे पास एक साल का समय है, मैं इतने ढंग से अपने वीक पॉइंट को स्ट्रांग करूंगा, इतने सवाल करूंगा, इतने सवाल करूंगा कि मेरे आराम से 690, 695, 700, 710 नंबर आ जाए। सिंपल सी बात है। रोता रहेगा डूब जाएगा। और तुमने एक साल खराब कैसे हो, मेरा एक साल खराब हो गया। खराब कुछ नहीं होता है। और लाइफ का रेस कुछ दो चार साल का नहीं है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो एमबीबीएस में जाने के बाद पीजी के लिए दो साल ड्रॉप करना पड़ जाता है, एक साल ड्रॉप करना पड़ जाता है उनको। तो अपने हार से, अपनी गलती से कुछ सीख तो सही कि दोबारा ये काम ना करना पड़े। और खराब कुछ नहीं होता है, जितना पढ़ा है वो आपके काम जरूर आएगा अगर आप पॉजिटिव एटीट्यूड से चलते रहोगे तो। खराब कुछ नहीं है भाई, एक साल खराब नहीं हुआ है, उसमें तुमने कुछ ना कुछ सीखा है और कुछ गलतियां करी है, तो भाई पढ़ा है वो काम आएगा, और जो गलतियां करी वो दोबारा मत करना, सिंपल सी बात है। गधे बच्चे कहीं के।